Hello guys, welcome back to my channel skillsimprovememt। हाँ तो दोस्तों, आज के वीडियो में आप लोग को बहुत बड़ी अपडेट्स के बारे में बताने वाला हूँ जो कि वन प्लस की तरफ से आ रही है। उसने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है student ambassador program, जिसमें बहुत सारी चीज़ें आप लोग को सिखाई जाएगी। आप लोग को उसमें स्टाइपेंड भी मिलेगा और साथ ही साथ आप लोग को ट्रेनिंग भी मिलेगा और गुडीज़ वगैरह भी आप लोग को बिल्कुल मिलेगा। रजिस्ट्रेशन की कोई भी फीस नहीं है, कोई भी अप्लाई कर सकता है और कोई भी डिग्री के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा के, बीटेक के या फिर नॉर्मल ग्रेजुएशन का स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं अप्लाई करके भी आपको बताने वाला हूँ क्या क्या गुडीज़ मिलने वाले हैं, किस टाइप से आप लोग को इसमें अप्लाई करना है, क्या क्या प्रॉब्लम्स आएगी, उस चीज़ को मैं आप लोग को इसमें बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे हर, सर हर अपडेट की। तो आप लोग नीचे स्क्रॉल करके विजिट भी कर सकते हैं मेरे चैनल पर, आप लोग देख सकते हैं बहुत सारी अपडेट्स आप लोग को चैनल पर मिल जाएगी। सिर्फ free certification courses, free internship की डिटेल भी आप लोग को मिल जाती है, कुछ इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स भी मिल जाती है। आप लोग नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो आप लोग देख सकते हैं मेरे चैनल पर। चलते हैं तो वीडियो की ओर, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, इस पर क्लिक करके आप लोग को इस पेज पर आ जाना है। तो आप लोग देख भी सकते हो ये वन प्लस की ऑफिशियल वेबसाइट है जिस पे मैं आ चुका हूँ। तो मैं आप लोग को बताने वाला हूँ किस टाइप से आप लोग को अप्लाई करना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अप्लाई का लिंक यहाँ पर मिल चुका है, इस पर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। बेसिकली मैं आप लोग को लास्ट में अप्लाई करके भी बताऊंगा, तो वीडियो के साथ जरूर बने रहिएगा। नीचे स्क्रॉल कर लेते हैं तो student ambassador program के बारे में थोड़ा सा आप लोग यहाँ रीड कर लीजिएगा, जो कि एक तरीके से आप लोग का प्रमोशन टाइप का है। कैंपस एम्बेसडर प्रोग्राम आप सभी जानते होंगे उस टाइप से यहाँ पर है, बट इसमें आप लोग को स्टाइपेंड भी मिलने वाला है। तो मैं आप लोग को स्टाइपेंड कितना मिलेगा वो भी आप लोग को बताऊंगा। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर आप लोग को बताया गया कि आप लोग को क्या क्या मिलने वाला है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कैंपस एम्बेसडर मार्केटिंग का आप लोग का यहाँ पर स्किल्स एक्सपीरियंस मिलने वाला है और वन प्लस के एक टीम मेंबर के साथ आप लोग को डील करना होगा और एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स भी आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए क्लियरली लिखा हुआ है कि get monthly stipends OnePlus devices and membership on OnePlus. तो ये आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा मौका है अगर आप लोग को यहाँ पे सिलेक्शन हो जाता है। बेसिकली आप लोग का एप्लीकेशन फॉर्म पे ही सिलेक्शन होगा, तो वो मैं आप लोग को बताऊंगा। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर you should join if you are, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं तीन पॉइंट्स दिया गया, वो आप लोग रीड करके अपनी अच्छे से समझिएगा, वो आप लोग के ऊपर डिपेंड करता है। तो आप लोग नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, बहुत कुछ आप लोग को डिटेल्स वगैरह मिल जाएगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आप लोग को इसमें करना क्या होगा। तो आप लोग देख सकते हैं पहला जो है वो कंटेंट क्रिएटर्स होगा यहाँ पर, उसके बाद कैंपस प्रीनियर्स होगा, मतलब कि आप लोग को अपने कॉलेज वगैरह में आप लोग को वन प्लस की थोड़ी सी प्रमोशंस वगैरह करनी होगी कि हाँ इस टाइप का ये होता है, अपने फ्रेंड्स को बताना होगा बेसिकली। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो आप लोग को टेक इनोवेटर्स का भी आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोग को मिल जाएगा एक इस टाइप से आप लोग काम करना होगा। बेसिकली यहाँ पर आते हैं क्वेश्चन, बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में डाउट होता है कि क्या करना होता है, किस टाइप से आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। पहला जो क्वेश्चन है तो इस पर क्लिक कीजिएगा तो आप लोग रीड भी कर सकते हैं, जो student ambassador program के बारे में दिया गया, जो कि इंडिया में पहली बार लॉन्च किया गया है। ट्विटर पर इसने ट्वीट भी किया था कि आप लोग रीड भी कर सकते हैं ट्विटर पर इसकी पेज पर जा करके। उसके बाद who can apply, आप लोग देख सकते हैं कि कोई भी स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकता है, बट उसकी कंडीशन है जिसकी 18 से अबव एज होने वाली है वो उसमें अप्लाई कर सकता है।
और एक कम्युनिकेशन स्किल थोड़ी अच्छी होनी चाहिए जो इंग्लिश में बोल सके वो उसमें अप्लाई कर सकता है बेसिकली। उसके बाद नीचे ऊपर स्क्रॉल कीजिएगा तो देख सकते हैं कि यहाँ पर जो कि थर्ड पॉइंट है हाउ कैन अप्लाई, तो यहाँ पर आप लोग को लिंक मिल जाएगा, उस पर बेसिकली आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद देख सकते हैं कि can student from any university can apply, तो यस यहाँ पर कोई भी स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं बेसिकली। और ये देख सकते हैं कि कितना लंबा कितना टाइम का होने वाला है ये जो भी इंटर्नशिप वगैरह जो आप लोग के नाइन मंथ्स की इंटर्नशिप होने वाली है बेसिकली। ये वर्क फ्रॉम होम होगी, आप लोग को कहीं भी जाने की जरूरत नहीं होगी बेसिकली। उसके बाद देख सकते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, तो आप लोग यहाँ पर रीड भी कर सकते हो जो भी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो वगैरह आप लोग को यहाँ पर। उसके बाद देख सकते हैं कि कैंपस एम्बेसडर की एक्टिविटीज़, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं इंसेंटिव के बारे में बताया गया एट नंबर क्वेश्चंस में, तो ये भी आप लोग को इंसेंटिव वगैरह मतलब कि आप लोग को इसमें बेनिफिट्स देखा जाए तो एक्सपीरियंस वगैरह आप लोग को ट्रेनिंग मिलेगा, उसके बाद आप लोग को स्टाइपेंड भी मिलने वाला और गुडीज़ भी आप लोग को मिलेगा। तो ये बहुत ही बेनिफिशियल प्रोग्राम है जो कि इंडिया में पहली बार लॉन्च किया गया वन प्लस की तरफ से। तो अब चलिए मैं इसमें रजिस्ट्रेशन का अप्लाई करके आप लोग को बताने वाला हूँ किस टाइप से आप लोग का अप्लाई करना है। तो सबसे ऊपर चले जाइएगा जहाँ पे हमें रजिस्ट्रेशन का था, तो बेसिकली इस पर क्लिक करना है। आप लोग देख भी सकते हैं, इस पर क्लिक कीजिएगा तो एक अनदर पेज खुल जाएगा जिसमें आप लोग इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। तो देख सकते हैं ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो चुका है, इसी को आप लोग को बेसिकली फिल करना है। तो देख सकते हैं फर्स्ट में नेम है, एज, जेंडर है, सिटी है, उसके बाद फ़ोन नंबर, ईमेल, ये दोनों चीज़ बेसिकली बहुत ही अच्छे से फिल कर दीजिएगा, कोई भी गलती नहीं कीजिएगा, अदरवाइज़ आप लोग को कनेक्शंस करने में प्रॉब्लम होगी। तो ये आप लोग को इसी पर आप लोग को रिस्पांस मिलेगा वन प्लस की तरफ से। उसके बाद कॉलेज आप लोग का फिल करना है, इंस्टाग्राम आईडी फिल करना है, लिंक आप लोग को फिल करना है, और आप लोग इसमें क्यों अप्लाई कर रहे हो वो भी आप लोग को फिल करना है। Which team which team you you want to join, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं तीन चार टीम में, जैसे कि मैंने आप लोग को बताया था, कंटेंट क्रिएटर्स हो गई या फिर कैंपस प्रीनियर्स हो गई या फिर टेक इनोवेटर्स हो गई, उस पर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद वाई दिस टीम आप लोग को बताना है कि इस टीम ही यही टीम आप मैंने क्यों चुना। उसके बाद आप लोग नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो कुछ बेसिक से आपसे क्वेश्चंस पूछी जा रही है जिसमें आप लोग अपने से अप्लाई कीजिएगा, अपने से फिल कीजिएगा, सब कोई अपना अपना फिल कीजिएगा, तभी आपका हो सकता है किसी का अच्छा मिले तब आपका सिलेक्शन होगा। बेसिकली इसी के बेसिस पे आप लोग का सिलेक्शन हो गया जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आप लोग को फॉर्म फिल करने के बाद यहाँ पर सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। इस पर आप लोग सबमिट पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। उसके बेसिकली दस से पंद्रह दिन के बाद मतलब कि फिफ्टीन अगस्त से पहले ही आपको इस जो भी फॉर्म का रिस्पॉन्स आपके मेल आईडी या फिर आपके फ़ोन नंबर पर दे दिया जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा चैनल को, बेल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा। वीडियो के अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।